बलिया में वैपारियों की दबंगई या कुछ और वैपारियों ने ट्रैफिक इंस्पेक्टर की गाड़ी रोके वैपारियों ने चलान करने से किया इनका वैपारियों की गाड़ी खड़ी करने से लगा रहता है जाम ट्रैफिक इंस्पेक्टर कर रहे थे गाडियों का चलान वैपारियों ने ट्रैफिक इंस्पेक्टर से की जमकर अभधर था पुलीस फोर्स आने के बाद ट्रैफिक इंस्पेक्टर को जाने दिया जिले में शहर के बीचों बीच इस्तित मंडी के चमन सिंग बाग रोड में सबताहिक बंदी को छोड़ कर प्रती एक दिन गाड़ियों के माधिम से समानों का धुलान होता है जिससे जाम की इस्तिती बनी रहती है जाम से निजात पाने के लिए समय समय पर पुलीस प्रशासन द्वारा करवाई की जाती है इसी क्रम में आज टियसाई चमन सिंग बाग रोड पहुँचे और खड़ी गाड़ियों का फोटो खीशने लगे जिसका वैपारियों ने बिरूध किया वैपारियों की माने तो टियसाई फीस के लिए वैपारियों को परिसान कर रहे थे वैपारियों का माना है कि टियसाई द्वारा यह कहा जा रहा है कि 9 बजे रात के बाद गाड़ियों को लाकर खाली कराएं पूरे दिन वैपारी काम करें और रात में गाड़ी बांग कर खाली करें यह संभाव नहीं हो पा रहा है क्योंकि रात में लेबर नहीं रहते हैं खैर वैपारी और TSI के बीच आज कुछ गरमा गरम भहस भी हुई जिसे मौके पर पहुँचकर कोटवाल ने श्चान कराया लेकिन वैपारियो में TSI के फरमान का बिरूद देखने को मिला जिसे मौके पर पहुचकर कोटवाल ने श्चान करें लेकिन वैपारियो में TSI किसले बना है क्या है जिसे मौके पर अचान करें पर जादिखने को जिसे पर पहुचकर कोटवाल ने लागिए आज कार्षचकर कार्वाल ने श्चान कराहां करएंगे काँ बाई चैनल ऑर गड़ी रोड़ पर श्योर नहीं लगेंगी ताम वड़ी गाई पर चाहिए कर दो कर दो जो कर दो कर दो घो